Hello friends, welcome back to our channel. आज का हमारा टॉपिक है socialization. तो सामान्य भाषा में socialization क्या होता है? जैविक प्राणी से मानवीय प्राणी में बदलना की प्रक्रिया को ही socialization कहते हैं। क्योंकि जब एक आप देखते होंगे कि जब कोई भी बच्चा या बालक समाज में आता है तब उसका सर्वांगीण विकास होता है, और जब बच्चा जन्म लेता है तो एक मात्र एक जीवित पुतला होता है, उसे क्या सच है, क्या झूठ है, क्या अच्छा है, क्या बुरा, उसको कुछ भी मालूम नहीं पड़ता है। धीरे धीरे फिर वो समाज में आने लगता है और उसको सब चीज़ मालूम पड़ने लगता है। तो यही socialization की प्रक्रिया है। देख सकते लिखा हुआ है, बच्चा जब सर्वप्रथम जन्म लेता है तब वह रक्त, मांस, हड्डी आदि का एक जीवित पुतला होता है। इस समय ना तो उसमें कोई सामाजिक गुण होते हैं और ना ही कोई समाज विरोधी गुण। फिर समाज और संस्कृति के बीच पलते हुए वह बालक धीरे धीरे एक सामाजिक प्राणी में बदल जाता है, अर्थात उसमें सामाजिक गुण विकसित होने लगता है। हम जानते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, बिना समाज के किसी भी व्यक्ति के सर्वांगीण विकास की कल्पना नहीं की जा सकती। व्यक्ति समाजीकरण के माध्यम से ही अपने संस्कार, धर्म, संस्कृति, मानवीय मूल्यों, नैतिकता इत्यादि को सीखता है। समाजीकरण के महत्वपूर्ण घटकों में परिवार, समाज एवं समुदाय की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। समाजीकरण सामाजिक नियमों को अधिग्रहण करने की प्रक्रिया है तथा समाजीकरण का मूल लक्ष्य सामाजिक परिवेश में अनुकूलन तथा समायोजन है। और अनुकूलन और समायोजन का डेफिनेशन मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बता दिया था। ये आपको एरिक्सन का सिद्धांत या तो जीन पियाजे के सिद्धांत में मिल जाएगा, इन दोनों का डेफिनेशन जीन पियाजे में मिल जाएगा आपको, देख लीजिएगा। उसके बाद लिखा है, समाज समूह में रहने के लिए बच्चों को सामाजिक योग्यताओं, मापदंडों को सिखाना ही समाजीकरण की क्रिया है। इसमें बच्चे उन क्रियाओं को सीखते हैं जो समाज द्वारा मान्य होती है। घर के सदस्यों, school में तथा खेल में साथियों से क्रिया प्रतिक्रिया से ही समाजीकरण समाजीकरण की प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। तो यहाँ पे देखेंगे कि मैकाइवर तथा पेज ने लिखा है कि मनुष्य में मानव प्रकृति का विकास केवल तभी होता है जब वह एक समाज का सदस्य होता है। और समाजीकरण का अर्थ क्या होता है? तो समाजीकरण को इंग्लिश में socialization बोलते हैं, जिसको हो, मतलब होता है कोई भी व्यक्ति को सामाजिक प्राणी के रूप में विकसित करने की प्रक्रिया को समाजीकरण कहते हैं। अर्थात समाजीकरण सीखने की ऐसी प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति किसी समूह या समाज की सामाजिक एवं सांस्कृतिक विशेषताओं को जानता है, समझता है और ग्रहण करता है। उसके बाद इसकी परिभाषा देखेंगे विभिन्न मनोवैज्ञानिक के द्वारा। सबसे पहले जॉनसन के अनुसार समाजीकरण वह सामाजिक अधिगम है जो सीखने वाले को समाज में रहने योग्य बनाता है। फिशर के अनुसार समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति सामाजिक व्यवहारों को स्वीकार करता है। उसके बाद ग्रीन के अनुसार समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बच्चा सामाजिक विशेषताओं को अपने व्यक्तित्व में अपनाता है।
उसके बाद इसकी क्या क्या करेक्टरिस्टिक के विशेषताएँ देखेंगे। मानव का व्यक्तित्व जन्म से ही निर्धारित नहीं होता है, क्योंकि मानव जब शिशु में जन्म लेता है तब वह एक कोरे कागज़ के समान होता है। इस नवजात शिशु के पास ना तो भाषा होती है और ना ही उसमें विचार शक्ति और ना ही कोई नियम तथा संस्कृति। जन्म के समय बच्चा एक जैविक प्राणी के रूप में होता है, फिर वह बच्चा समाज में रहते हुए जैविक प्राणी से सामाजिक प्राणी में बदल जाता है, जो समाजीकरण से ही संभव है। अतः निम्नलिखित विशेषता है। पहला तो समाजीकरण सीखने की प्रक्रिया है। तो इसमें आप देख सकते हैं लिखा हुआ जन्म के समय शिशु ना तो सामाजिक होता है और ना ही असामाजिक, किंतु जन्म के बाद वह समाजीकरण से संबंधित बातों को सीखता प्रारंभ कर देता है, जैसे माता पिता, परिजनों, आस पड़ोस के लोगों से, खेल के साथियों के साथ साथ समाजीकरण के द्वारा विभिन्न नियमों और संस्कृतियों को सीखता है। दूसरा है समाजीकरण जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है। समाजीकरण की प्रक्रिया जीवन भर चलती रहती है। इस समय समाज का जो स्वरूप होता है उसी से व्यक्ति का होते रहना जरूरी होता है। हम जानते हैं कि सामाजिक मान्यताएँ और विचारधाराएँ परिवर्तनशील होती रहती हैं, जिससे समाजीकरण की प्रक्रिया जीवन प्रति चलती रहती है। संस्कृति को सीखने की प्रक्रिया, हम जानते हैं कि समाजीकरण की प्रक्रिया के माध्यम से व्यक्ति अपने परिवार, समूह और समाज की संस्कृति को समझता एवं सीखता है तथा पीढ़ी दर पीढ़ी उस संस्कृति को हस्तांतरित करता है। उसके बाद है समय और स्थान की प्रक्रिया। समय एवं स्थान के परिवर्तन होने से भी सामाजिक मान्यताओं तथा मूल्यों में अंतर होता है। हम जानते हैं कि प्राचीन संस्कृति की मान्यताएँ तथा वर्तमान समय की मान्यताएँ में बहुत अंतर होता है। जैसे पहले लड़कियों को पढ़ना, नौकरी करना प्रतिबंध था, लेकिन वर्तमान समय में ये सब प्रतिबंध नहीं है। उसके बाद है व्यक्ति का व्यक्तित्व का विकास होना। समाजीकरण के द्वारा ही व्यक्ति में व्यक्तित्व का विकास होता है। जब कोई भी व्यक्ति समाज में कोई कार्य करता है तो उसका समाज में एक अलग पहचान बनता है, यानी उसका एक अलग व्यक्तित्व का विकास होता है। उसके बाद है संस्कृति का स्थानांतरण। हम जानते हैं कि समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा व्यक्ति अपनी संस्कृति, मूल्यों, आदर्शों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित करता है। तो फ्रेंड्स, यही सब था हमारा आज का socialization का टॉपिक। नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कि कौन-कौन से एजेंट्स होते हैं socialization के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अन्य कोर्सेज का वीडियो देखना तो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। Thanks for watching this video.